हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education plus job पर। आज देखने वाले हैं टॉप फाइव गोल्डन जोन के बारे में, safe zone के बारे में, जहां से अगर आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है तो दूसरे जोन की तुलना में आप बहुत ज़्यादा सेफ कैटेगरी के अंदर अपने आप ही आ जाते हो। दूसरे जोन वाले तो ये सारी चीज़ें देखते हैं कि हमारी शिफ्ट कैसी थी, हमने जो एग्जाम दिया उसमें क्वालिटी ऑफ स्टूडेंट कैसे थे या फिर किस प्रकार का क्वेश्चन पेपर पूछा गया। लेकिन अगर आप लोग इन पाँच जोन के अंदर से आ रहे हो, इन पाँच जोन के अंदर से आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है तो कहीं ना कहीं आप लोग उन लोगों से दो कदम पहले से आगे चल रहे हो। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आप लोगों का जोन कौन से जोन के अंदर आता है, थोड़ी सी आप लोग भी इस वीडियो को अच्छे से देख सकते हैं सभी लोग। तो चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। टॉप फाइव जोन के बारे में बात करने वाले हैं जो सेफेस्ट जोन है इस बार ग्रुप डी के अंदर। आप सभी को पता है कि अब गोरखपुर है, जैसे कि गोरखपुर को तो बिल्कुल भी safe zone में नहीं रख सकते, जयपुर हुआ वो भी safe zone में बिल्कुल भी नहीं है। ये ऐसे जोन है जहाँ की हर बार कट ऑफ आई जाती है, क्योंकि यहाँ पर थोड़े जो स्टूडेंट होते हैं पेपर देने वाले वो एवरेज स्टूडेंट से थोड़े से ऊपर वाले होते हैं, क्योंकि एक तो नॉर्थ के बेल्ट के अंदर आ जाते हैं ये जोन सारे के सारे, और यहाँ पर क्योंकि सरकारी नौकरी का कॉम्पिटिशन काफ़ी अधिक देखा जाता है, तो ये चीज़ तो कॉमन चीज़ है जो सभी को पता है कि नॉर्थ और साउथ वाले जोनों में थोड़ा सा कंपेरिजन तो देखने को मिलता ही है। इसके अलावा भी कुछ ऐसे जोन है जो सेफ की जोन की कैटेगरी में आते हैं। तो वीडियो अगर आप पूरा देखोगे तो आपको काफ़ी सारी जानकारी इसके अंदर मिलने वाली है। तो जब अपन ये इसके बारे में पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि कट ऑफ का निर्धारण कैसे किया जाता है, उसके ऊपर मैंने ये डिटेल वीडियो बना दी है, अगर आप लोगों के पास समय हो तो आप लोग जरूर देख सकते हो। साथ ही साथ नॉर्मलाइजेशन को लेकर मैं बार बार अपनी हर वीडियो में इस चीज़ के बारे में बता रहा हूँ कि नॉर्मलाइजेशन में आप लोगों को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आपको काफ़ी फायदा मिलने वाला है। हाँ, पिछली बार जितना फायदा ना मिले, जहाँ आप लोगों के बीस से प्लस नंबर बढ़ रहे थे या तीस नंबर भी बढ़ रहे थे, उतना ना मिले, लेकिन निश्चित तौर पर बढ़ने वाले बच्चों को नॉर्मलाइजेशन के अंदर जो परसेंटाइल बेसिस नॉर्मलाइजेशन होने वाला है उसके अंदर हंड्रेड परसेंट आप लोगों को फायदा मिलने वाला है। साथ ही साथ पीटी के लिए क्या सेफ स्कोर हो सकता है जो टॉप फाइव जोन में बताने जा रहा हूँ आप लोगों को। यहाँ पर तो अगर आप लोगों के ऐसे मान के चलिए अगर पैंतालीस के आसपास में भी नंबर बन रहे हैं ना, तो आप कहीं ना कहीं अपने फिजिकल की तैयारी कर सकते हो। दूसरे जोन में ये पचपन साठ तक भी जा सकती है, लेकिन इन जोनों के अंदर पांच जोन के अंदर आप लोग पैंतालीस से प्लस भी नंबर हैं। यूआर कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ, अगर आप लोगों को सुनने में पता नहीं कैसा लग रहा होगा जी, लेकिन जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा परसेंटाइल बेसिस नॉर्मलाइजेशन के आधार पर आप लोगों की लिस्ट बनाई जाएगी तो उसमें काफी कैंडिडेट आप लोगों को ऐसे देखने को मिलेंगे, उनके फोर्टी से प्लस नंबर थे और वो इस लिस्ट के अंदर शामिल होते हैं। तो चलिए अब फाइनली उनको देख लेते हैं अपन की कौन कौन से जोन इसके अंदर शामिल है। सबसे पहले वेस्टर्न रेलवे मुंबई के बारे में बात करते हैं। वेस्टर्न रेलवे मुंबई के बारे में मैंने डिटेल वीडियो आप लोगों को बनाकर बता दिया है कि कितना सेफ ये जोन है और कहाँ तक इसकी क्या कट ऑफ जा सकती है। अगर आप लोग वेस्टर्न रेलवे मुंबई से हैं तो अगर आप लोगों ने अभी तक ये वीडियो नहीं देखा तो पूरा आप लोग वीडियो को देख सकते हो। देखिए कट ऑफ निर्धारण में दो फैक्टर काम करते हैं, एक तो आप लोगों के टोटल फॉर्म कितने भरे गए, सबसे पहली चीज तो वैकेंसी कितनी थी, टोटल फॉर्म अप्लाई किए गए कितने किए गए, और जब आप लोगों के टोटल फॉर्म अप्लाई किए गए थे तब पर सीट कंपटीशन क्या था, और जब एग्जाम हो गया आपकी अटेंडेंस क्या रही, साथ साथ पेपर लेवल कैसा रहा, उसके आधार पर अब पर सीट कंपटीशन कितना है। तो ये सारी की सारी जानकारियां आप लोगों को इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। अगर आप जो वेस्टर्न रेलवे मुंबई है वहां से आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो इस वीडियो को आप लोग जरूर देख सकते हो। तो अपना जो सबसे पहला सेफेस्ट जोन है जहां पर सिर्फ मात्र फॉर्म भरने के टाइम जो नाइन्टी टू के आसपास का पर सीट कंपटीशन था वो है वेस्टर्न रेलवे मुंबई के बारे में। और एग्जाम भी ठीक उसी तरीके का हुआ है, ज़्यादा कोई फेरबदल यहाँ से देखने को नहीं मिला है। तो अभी भी ये जो टॉप safe zone की अगर बात करें तो सबसे पहले नंबर पर वेस्टर्न रेलवे मुंबई आता है, क्योंकि यहाँ से पोस्टों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। दूसरे लेवल की बात कर लेते हैं, हालांकि इसके बारे में डिटेल वीडियो अभी नहीं बता बना सकते हैं क्योंकि हुबली का अभी एग्जाम डेट आपको सभी को पता है कि आई है, एग्जाम होना अभी बाकी है। लेकिन अगर पोस्ट के हिसाब से देखें तो यहाँ सात हज़ार एक सौ सड़सठ पोस्ट हैं, काफ़ी ज़्यादा पोस्ट हैं अगर दूसरे काफ़ी जोनों की तुलना करें तो। और उसके साथ साथ जो फॉर्म फिलअप करने वाले कैंडिडेट हैं उनकी संख्या भी काफ़ी कम है, पोस्टें भी ज़्यादा है, फॉर्म फिलअप करने वाले कैंडिडेट की संख्या भी कम है, साथ साथ पर सीट कॉम्पिटिशन है वो भी काफ़ी कम है। अगर इस जितने फॉर्म फिलअप किए गए हैं अभी तक की जो अटेंडेंस रही है अराउंड फोर्टी परसेंट के आसपास, अगर इसी के आसपास में हुबली जोन से अटेंडेंस रहती है तो पर सीट कॉम्पिटिशन जो आप लोगों का ये आपको नाइन्टी थ्री दिख रहा है वो अंतिम रूप से जब फिजिकल के लिए कट ऑफ जाएगी तो ये बारह से तेरह के बच्चों के बीच में ही आकर रुक जाएगा। तो इसके बारे में जैसे ही एग्जाम होगा आपको लोगों को डिटेल वीडियो मिल जाएगी। तो चौथे नंबर का जोन अपना सबसे सेफेस्ट जोन है वो अपने सामने हुबली आ जाता है। उसके बाद में बात कर लेते हैं चेन्नई के बारे में। चेन्नई जो है उसके बारे में भी मैंने कल एक वीडियो बनाकर पूरी डिटेल के बारे में डिटेल से आप लोगों को इसके बारे में समझा दिया है। चेन्नई के अंदर कुल कितने फॉर्म थे, कितनी पोस्ट आप लोगों की थी, पर सीट कॉम्पिटिशन फॉर्म अप्लाई के टाइम क्या था और अब पर सीट कॉम्पिटिशन कितना है, चूंकि चेन्नई का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है तो मैंने इस पर डिटेल वीडियो बना दी है। जितने भी चेन्नई वाले लोग हैं वो इस वीडियो को जाकर जरूर देख सकते हैं। चैनल की प्ले में जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग वहाँ इस वीडियो को जरूर देख सकते हो, अपने सुझाव रख सकते हो, अपने कमेंट जो भी सवाल आप लोगों के हैं वह आप लोग जरूर पूछ सकते हो। इसके बारे में बात बात करते हैं अपन सेंट्रल रेलवे मुंबई। देखिए मैंने डब्ल्यू आर यानी वेस्टर्न रेलवे मुंबई के बारे में कट ऑफ का वीडियो बना दिया है। जल्द ही सेंट्रल रेलवे मुंबई के बारे में भी अपन बात करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर पोस्टों की जो संख्या है वो भी काफ़ी अच्छी है। साथ ही साथ यहाँ फॉर्म फिलअप करने वालों कैंडिडेट की संख्या भी कम है, जिसके कारण जो पर सीट कॉम्पिटिशन है वो नाइन्टी सेवन के अराउंड है। और काफ़ी सारे बच्चों के मेरे पास फीडबैक पड़े हैं सेंट्रल रेलवे मुंबई के बारे में, तो उनके ऊपर अपन जल्द ही ये वीडियो बनाने वाले हैं कि क्या वहाँ पर क्या कट ऑफ रह सकती है। ईस्टर्न कोलकाता की बात करें, ईस्टर्न रेलवे कोलकाता की, जिसका अभी एग्जाम चल रहा है, सात तारीख तक एग्जाम होने वाला है। आज ही मैंने इसके ऊपर एक रनिंग के अंदर ही एक वीडियो बनाकर डाल दी है ईस्टर्न रेलवे कोलकाता वालों के लिए। डिटेल वीडियो पूरी अच्छे से एनालिसिस करके अभी तक की जितनी शिफ्टों के अंदर एग्जाम हुआ है उसके आधार पर आप लोगों की एक अनुमानित क्या कट ऑफ रह सकती है, साथ ही साथ क्या आप लोगों का पर सीट कॉम्पिटिशन जो एक सौ पाँच था शुरुआत में वो घटकर अब बहुत ज़्यादा कम हो गया है, तो उसके बारे में डिटेल में वीडियो आप लोग चैनल के ऊपर देख सकते हो। ये अपना चौथा जोन है जो सेफेस्ट जोन के अंतर्गत, लास्ट जोन था जो safe zone के अंतर्गत आता है। तो ये पांच ऐसे जोन है, अगर आप लोगों ने इस इन जोन से फॉर्म अप्लाई किया है तो आप लोग बहुत अच्छे एक सेफ कैटेगरी के अंदर आते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग ऐसे मान लीजिए जैसे कि भुवनेश्वर से आप लोगों ने लगाया है या फिर आप लोगों ने जबलपुर से लगाया है, तो ये एक एवरेज जोन की कैटेगरी में आते हैं। यहाँ की कट ऑफ ना तो हाई जाने वाली है और ना ही कम जाने वाली है। लेकिन अगर हाजीपुर से आप लोग हैं, गोरखपुर से हैं, आप लोग जयपुर से हैं, तो आप लोगों को थोड़ा सा सोचने वाली आवश्यकता है और थोड़ा सा अपने आप को उसके लेवल के हिसाब से मेंटेन करने की आवश्यकता वहाँ पर पड़ सकती है, या फिर आप लोगों को थोड़ा देखना होगा कि आपके रो मार्क्स कितने बन रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को कोई सवाल हो तो कमेंट में बिल्कुल कमेंट कीजिए, मैं हमेशा हर कमेंट का जवाब देने के लिए तैयार रहता हूँ। आज की वीडियो में इतना ही। आपका कौन सा जोन था, साथ ही साथ आपके कितने रो मार्क्स बन रहे हैं, जरूर आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।